नमस्कार फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल MamtaVlogss में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। मेरे ब्लॉग की शुरुआत हो रही है सुबह साढ़े छः से पौने सात बजे के बीच से, और यहाँ पर मैं कर रही हूँ कहीं जाने की तैयारी। कहाँ जा रही हूँ आगे वीडियो में आपको पता ही लगेगा। तो यहाँ पर मैंने अपना पर्स ले लिया है और यहाँ पर मैं रख ले रही हूँ एक जोड़ी कपड़े, कुछ ज़रूरी सामान। कहाँ जा रही हूँ और क्या-क्या सामान रख रही हूँ ये आपको मैं बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने वाइट कलर का दुपट्टा ले लिया है, साथ ही साथ जो मेरा पिंक वाला सूट था जो मैंने अभी ऑर्डर करके मंगाया था आपके साथ में शेयर किया था, इसकी फिटिंग का भी वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो आप बुटीक चैनल पर जाके देख लेना कि इसकी लेंथ को मैंने किस तरह से कम किया है। तो मैं इसी को ही यहाँ पर रख ले रही हूँ और मैंने इसको हैंगर में लगा के रख दिया था। और बिज़ी होने की वजह से जो मुझे कपड़े स्टिच करने थे अपने, जो मैंने सूट ऑर्डर किया था वो नहीं मैं कर पाई, तो अभी के लिए तो फ़िलहाल मैं इसी को ही पहन ले रही हूँ। और आज है हमारे यहाँ रक्षाबंधन, हमारे यहाँ क्या सभी के यहाँ रक्षाबंधन है, मेरे यहाँ कोई स्पेशल नहीं है। तो आज है पूर्णमासी, तो हम जा रहे हैं गंगा स्नान के लिए पूर्णमासी पे। मम्मी जाने वाली थी तो मम्मी को जाना था और मम्मी के साथ जाने के लिए कोई नहीं था, तो मम्मी अकेले जाने में कंफर्टेबल नहीं थी क्योंकि मम्मी गई नहीं है। तो मैं उससे पहले एक बार जा चुकी हूँ वहाँ पर, तो मैंने कहा चलो ठीक है, इस बहाने मैं भी हो आऊँगी, वरना मुझे तो time मिलता ही नहीं है। तो यहाँ पर मैंने अपने एक जोड़ी कपड़े रख लिए हैं, साथ ही साथ जो कंघा है या कंघी है, सारी चीज़ें होती है, किट होती है कह सकते हैं, तो वो मैं एक पर्स में रख लेती हूँ। जब भी मुझे कहीं जाना होता है तो वो मैं निकाल के सीधा उसी को ही रख ली हूँ। तो यहाँ पर मैंने ये रख लिया है किट और इसमें मैंने चेक कर लिया है कि सामान मेरा पूरा है या नहीं है। फ्रेंड्स, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को आप पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। तो आज मैं कोई सिलाई वगैरह नहीं करने वाली हूँ क्योंकि रक्षाबंधन है और इतने दिन वैसे ही मैं इतनी सारी बिज़ी हो गई थी। बिज़ी होने की वजह से वैसे भी अपने लिए time नहीं मिल पाया मुझे। तो आज का दिन जो है वो मेरा खुद का है, सारा जो काम है आज मेरी पर्सनल लाइफ का है, कोई आज काम करने वाली नहीं हूँ। तो यहाँ पर मैंने पैसे रख लिए हैं, छोटे-छोटे जो पैसे होंगे किराए वगैरह के लिए चाहिए होंगे वो मैं बाहर की साइड रख रही हूँ और जो बंधे पैसे होंगे वो मैं अंदर की साइड की पॉकेट में रख ले रही हूँ। बैग मेरा यहाँ पर पैक हो चुका है और अब मैं यहाँ पर फटाफट से बालों की कंघी करूँगी। जो थोड़ा बहुत सामान है पूजा का जो लेके जाना है, मम्मी कल ही ले आई थी मार्केट जब गई थी, तो यहाँ पर नारियल है और चुनरी है, ये लेके आ गई थी, तो ये भी मैं रख ले रही हूँ। और तैयार होने से पहले ये सारी चीज़ें रख लेना सही रहता है क्योंकि मेरा तो अक्सर ऐसा होता है कि मैं जल्दबाजी में हर काम करती हूँ ना, तो कुछ ना कुछ चीज़ें भूल जाती हूँ। तो अभी के लिए तो ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर निकाल के रख ली है और पहले मैं अपना बैग पैक कर रही हूँ। नहा मैं ली इसलिए क्योंकि देखिए गंगा नहाते हैं तो वहाँ पर सिर वगैरह धुलना होता है या हमें साबुन से नहाना होता है, वो नहीं हो पाता है। तो एक बार हम घर से ही सिर धुल के जा रहे हैं और वैसे भी आज सोमवार का दिन है तो मेरा व्रत भी है, तो मुझे पूजा भी करनी है, तो इसलिए मैं नहा ली। और नहा के अब यहाँ पर सामान जो है, और यहाँ पर मैं नाइटी भी रख ले रही हूँ क्योंकि अगर बाई चांस वहाँ पर कपड़े चेंजिंग का सही से होता है तो फिर मैं वहाँ पर नाइटी पहन के ही नहा लूँगी। सूट जो है वो मेरा गीला नहीं होगा, क्योंकि कपड़े जब हम नहाते हैं ना उसके बाद में वो गीले कपड़े रखने में भी दिक्कत होती है और फिर वजन भी हो जाता है। और यहाँ पर आ चुका है सुबह ही सुबह कॉल मेरे भाई का कि मैं आ नहीं पा रहा हूँ और जो राखी है वो मेरी भेज देना, पैसे जो हैं मैं ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर दूंगा। लेकिन मैंने अभी कोई जवाब दिया नहीं है। रीज़न आपको मैं बता दूं, जैसा कि आपको पता ही है मैं मायके में रहती हूँ और मेरे दो भाई हैं। एक से तो पहले ही राखी छूट गई थी लगभग सात आठ नौ से साल पहले, क्योंकि मैं देर से आई थी और उसका कहना यह था कि मैं बच्चों को छोड़ के, जब बच्चे मेरे छोटे ही थे, कि मैं छोड़ के आ जाऊँ। पाँच से छः घंटे का ट्रेन का सफ़र और राखी पे आपको पता ही है कितनी भीड़ होती है। मैं अकेले नहीं आ पाई थी और रात के दस बजे जब मैं आके घर पे आई थी मम्मी के यहाँ, तो उसने राखी नहीं बंधाई। उससे तो छूट गई मेरी राखी इसलिए कि मैं अकेले आ जाती। अभी हम बच्चों को ना ही छोड़ सकते हैं और ना ही हम अकेले आ सकते हैं, इतना ही ज़्यादा वो होता है तो कभी-कभी आप भी आ सकते हो, पर नहीं ना तो आने के लिए तैयार और मैं अकेले आने के लिए बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं, खासकर त्यौहार पे तो इतनी भीड़ होती है, मैं कैसे आ जाती। रात के दस बजे आने के कारण उसने राखी नहीं बंधवाई तो मेरी राखी छूट गई। रही बात छोटे भाई से, तो लगभग अभी पाँच से छः साल पहले जबकि सब कुछ नॉर्मल था मेरी ज़िंदगी में, तब मैं आई थी और मैंने कॉल किया ठीक है मैं आ रही हूँ राखी लेके कि कहाँ है, तो बोला ठीक है मैं घर पे हूँ। और जैसे ही मैं घर पे आई मम्मी के यहाँ तो पता लगा कि ये घर छोड़ के चला गया, सिर्फ इस वजह से कि राखी ना बंधवानी पड़े। तो मैं घर आके जब कॉल कर रही हूँ, पूछ रही हूँ कि कहाँ है, तो फ़ोन नहीं उठाया। कम से कम मैंने आठ से दस बार कॉल लगाई, इसने फ़ोन नहीं उठाया। मुझे इतना बुरा लगा कि मतलब अगर राखी नहीं बंधवानी थी तो मुझे बोल ही देता, मैं नहीं आती, क्यों मैं परेशान होती। और अंदर से इतना बुरा लग रहा था कि मैं बता नहीं सकती। मैं गेट पे खड़ी थी, मम्मी चली गई थी मामा के यहाँ राखी लेके और मैं गेट से ही वापस लौट के गई। तो वो चीज़ ऐसी थी कि कुछ कह नहीं सकती मैं। और उसके बाद से तो मैं मायके में ही रह रही हूँ। हर चीज़ के लिए किसी भी चीज़ में खड़े ना होना या कोई भी चीज़ के लिए ऐसा है, दो भाई होने के बाद में भी एक ने मुझे भरी दीपावली पे मेरे से नल का पानी लेने के लिए मना कर दिया, जबकि मैं उस स्थिति में नहीं थी उस टाइम पे कि मैं नल लगवा पाती। लेकिन फिर भी जैसे तैसे मैंने दीपावली पे ही मैंने पानी के लिए, क्योंकि पानी की तो ज़रूरत होती है, किसके घर से लेके आती, तो मैंने नल लगवाया। दूसरे ने जब मेरे घर में लाइट नहीं थी तो सिर्फ इस वजह से कि मतलब मैंने मीटर लगवा भी लिया था और मैं इतना यूज़ करती नहीं हूँ, तो मेरे घर में लाइट का इतना खर्चा नहीं था। फिर भी मैं जब छः महीने हो गए थे तो मैंने लाइट का बिल दिया। तब ये कि मेरे इतना ही बिल आ रहा है, मैं इतना ही वो हो रहा है, इतना ऐसा हो रहा है, इस वजह से इतना कलेश किया कि मैंने लाइट ही काट दी। तो ऐसे भाई होने का और ऐसे भाई ना होने का क्या, तुमने राखी वाले त्यौहार पे मुझे इस तरह से वो किया कि मैं अंदर ही अंदर इतना मुझे बुरा लग रहा था, इतना फील हो रहा था। कहीं ना कहीं यही एक रीज़न है कि मेरे हस्बैंड को भी मुझ पे उस तरह से टॉन्ट करने का या उस तरह से मुझ पे टॉर्चर करने का एक मौका मिला कि मेरे सपोर्ट में कोई नहीं है, ना मेरे मायके वाले हैं ना मेरे भाई हैं। और जब हमारे सपोर्ट में कोई नहीं होता है ना तो दूसरा इंसान उसका फ़ायदा उठाता है और हमें टॉर्चर करता है। तो इस वजह से मेरी राखी छूट गई। आज इतने साल के बाद में और पिछले साल भी जबकि यहीं पे था तब इसने राखी नहीं बंधवाई। अब मुझे फ़ोन करके कह रहा है कि मैं पैसे ट्रांसफ़र कर दे रहा हूँ, तुम राखी दे देना।
ओ हीरोनी।
तो आप लोग बताइए मुझे क्या करना चाहिए, क्या मुझे राखी बांधनी चाहिए या नहीं बांधनी चाहिए? पैसे भेज दिए हैं तो पैसा मैटर नहीं करता है, बात यहाँ पर एक दूसरे के रिश्ते की रिस्पेक्ट होती है, एक दूसरे का सम्मान होता है और एक दूसरे के लिए ज़रूरत पे खड़ा होना होता है। भाई बहन का रिश्ता एक होता है प्यार का और स्नेह का। जब मुझे स्नेह की ज़रूरत थी, मुझे प्यार की ज़रूरत थी, तो फिर मैं अब उस टाइम पे अकेली थी। क्या अगर लाइट लग रही है तो क्या हम बिल नहीं दे रहे हैं, हम सब कुछ अपना कर रहे हैं और मेरी ज़रूरत के टाइम पे मुझे अकेला छोड़ दिया, तो फिर ऐसे रिश्ते होने का या ना होने का क्या रीज़न है? क्या मुझे राखी बांधनी चाहिए या नहीं बांधनी चाहिए? आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैं अपनी पर्सनल लाइफ आपके साथ में धीरे धीरे शेयर कर रही हूँ और कहीं ना कहीं ये सारी दिक्कतें हर महिला को होती है कि वो पति को चुने, बच्चों को चुने या फिर भाई को चुने। त्यौहार पे हर किसी को ये दिक्कत होती है कि पति भी लेके नहीं जाना चाहते हैं और भाई लोग ये कहते हैं कि जल्दी से जल्दी आ जाओ। तो उस परिस्थिति में हमें क्या करना चाहिए, किसको चुने और किसको छोड़ें, क्या हमें करना चाहिए? मैंने जो किया, क्या मैंने वो गलत किया? क्या मैं अकेले अगर आने में सक्षम नहीं थी तो मैं नहीं आ पाई, तो इस वजह से एक ने छोड़ दी। दूसरा अभी दिक्कत ये है कि मैंने अपने घर में मेरे मम्मी पापा ने अपने ही हिस्से में से मुझे थोड़ी सी जगह दे दी। जिस घर में मैं रहती हूँ ये जगह मेरे मम्मी पापा ने ही मुझे दी है, जिसमें से तीनों का हिस्सा बराबर दे दिया है और अब उन लोगों को ये दिक्कत हो रही है। हम लड़कियां हैं, हमें कानून से अधिकार तो मिल चुका है लेकिन सामाजिक तौर पे अधिकार नहीं मिला है, पारिवारिक पारिवारिक तौर पे अधिकार नहीं मिला है। किस चीज़ को कितना बदल सकते हैं ये हम नहीं जानते हैं। कानूनी तौर पे मिले या ना मिले, मेरे मम्मी पापा ने अगर मुझे ये नहीं दिया होता तो फिर मैं कहाँ जाती, क्या करती? उस परिस्थिति में हम क्या कर सकते हैं? कहते हैं कि औरत का अपना कोई घर नहीं होता है, लेकिन औरत के दो घर होते हैं, लेकिन उसका खुद का कोई घर नहीं होता है। अगर वो किसी गलत बात के पीछे आवाज़ उठाती है तो ससुराल वाले मायके वालों को बोलते हैं और मायके वालों से कहती है तो ये बोलते हैं जाओ वो तुम्हारा घर है। लेकिन उसका खुद का वजूद, खुद का परिवार, खुद का सम्मान कहाँ है? आज तक मुझे इस बात का सवाल का जवाब नहीं मिला है। पर कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इतना ज़रूर इन बातों से समझी हूँ कि अगर हमें खुद में अपनी पहचान और अपने ऊपर कुछ भी करना है ना, तो खुद के लिए आत्मनिर्भर बनना बहुत ज़रूरी है। जब तक हम आत्मनिर्भर नहीं होंगे ना, तब तक हम कुछ नहीं कर सकते हों और हमें गलत बातों के आगे भी झुकना पड़ेगा। मैं नहीं जानती कि मैंने अपनी ज़िंदगी में फ़ैसले सही लिए हैं या गलत लिए हैं, लेकिन इतना ज़रूर जानती हूँ कि जब तक बर्दाश्त होता है तब तक ही मैंने बर्दाश्त किया है और जब बर्दाश्त की लिमिट पार हो गई है ना, तो फिर मैंने उन चीज़ों से अपने आप को दूर करना ही बेहतर समझा है। तैयार होके आके हम निकल चुके हैं बाहर की तरफ। जैसे ही निकले हमें ऑटो मिल चुका है और अब हम चल रहे हैं गंगा स्नान के लिए। तो आप लोग अगर बरेली से हैं तो आपको पता ही होगा कि मैं कहाँ जा रही हूँ, और अगर आप लोगों को पता हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये है हमारा सीबीगंज का मेन मार्केट। यहाँ पे ही हमें आना पड़ता है, जो भी ज़रूरत का सामान होता है वो यहीं मिलता है। सब्ज़ी होती है या फिर मिठाई होती है या फल वगैरह होते हैं, वो सब कुछ के लिए हमें यहीं आना पड़ता है। लगभग एक किलोमीटर दूर है। और अब चल रहे हैं हम आगे ऑटो में बैठ के, क्योंकि हमें दो ऑटो अभी बदलने पड़ेंगे। ये ऑटो हमें घर से ही मिल गया, वरना हमें थोड़ी दूर पैदल चलना पड़ता। सोमवार का दिन है यहाँ पर तो, और दूसरी बात सावन है तो यहाँ पर कांवरियों की भी धूम है। सुबह के टाइम है इसलिए थोड़ी सी भीड़ भाड़ कम है। ऑटो हमारा यहीं तक आएगा ये, इसके बाद में हम दूसरा ऑटो जो है वो चेंज करना पड़ेगा। तो अभी हम उतर गए हैं यहाँ से और फिर देखते हैं कि हमें कौन सा ऑटो मिलेगा। वैसे इलेक्ट्रिक बस है वो भी जाती है, तो हम थोड़ी देर देखते हैं कि अगर हमें बस मिल जाती है तो ज़्यादा अच्छी बात है। बस नहीं मिलेगी तो फिर हम ऑटो से ही जाएंगे। तो कुछ ऑटो वाले जा रहे हैं और कुछ ऑटो वाले नहीं जा रहे हैं। हर कोई पूछ रहा है कि कहाँ जाना है, कहाँ जाना है। तो ये है हमारा बरेली का चौपला। तो यहीं से हमारे घर के लिए जो है ऑटो जाते हैं। तो अब हमें यहाँ पर ऑटो मिल चुका है, तो मम्मी यहाँ बैठ रही हैं और हम भी यहाँ बैठते हैं। ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन हाँ अगर सही टाइम से सवारी मिल जाती है तो लगभग तीस से चालीस मिनट लगते हैं हमारे घर से वहाँ तक पहुँचने में। आप लोग यहाँ आए हैं तो मुझे ज़रूर बताना, बरेली से हैं तो। तो सभी लोग हम यहाँ बैठ चुके हैं और उसके बाद में चलते हैं हम आगे की तरफ। तो अभी ये थोड़े हमने फ़ोटो लिए हैं और उसके बाद में आगे की तरफ हमारा ऑटो जो है वो चल चुका है। कांवड़ियों की सावन के महीने में इतनी धूम होती है कि जिधर देखो उधर कांवड़िया और केसरिया रंग ही दिखाई देता है। तो अभी हमें जहाँ पहुँचना है था वहाँ हम पहुँच चुके हैं। अभी उतरते हैं हम यहाँ पर प्रसाद वगैरह जो है वो लेना होगा, क्योंकि आगे की तरफ जो प्रसाद है वो सही नहीं मिलता है, बुरा मिला हुआ मिलता है। तो यहाँ पर मम्मी ले रही हैं प्रसाद। तब तक मैं यहाँ का लुक दिखाती हूँ आपको कि सब तरफ जो है वो किस तरह से दिखाई दे रहा है। काफ़ी अच्छा लगता है, भीड़ भाड़ काफ़ी है। हमने ये सोचा था कि इतनी भीड़ नहीं होगी क्योंकि आज रा, राखी का दिन है तो इतनी भीड़ नहीं होगी, लेकिन भीड़ अच्छी खासी है, काफ़ी कुछ है। और यहाँ से आगे का जो रास्ता है वो पैदल पैदल है, तो धूप निकली नहीं है इसलिए इतनी वो नहीं लग रही है और काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा है। आने जाने वालों की इसी तरह से भीड़ है। बहुत से लोग यहाँ पर ऑटो से आए हैं, कुछ अपना ऑटो बुक करके लेके आए हैं, कुछ मोटरसाइकिल से आए हैं, लेकिन हम चल रहे हैं पैदल क्योंकि आगे का जो रास्ता बिल्कुल पैदल ही है। जाने वाले मोटरसाइकिल से भी जा रहे हैं। तो आप देखिए आगे देख सकते हैं इतनी दूर हमें पहुंचना है और ये दोनों साइड पे हमारा पुल है। ऑटो से ऑटो बुक करके भी लोग आए हैं, बहुत सारे लोग आते हैं और बाकी पैदल वाले तो हैं ही हैं। आगे चलते हैं, फिर मैं दिखाती हूँ कि पूरा जो हमारा गंगा जी का घाट है वो कैसा है। और यहाँ पर बच्चों के लिए भी खेल खिलौने हैं।
फ़िलहाल यहाँ आके इतना अच्छा लग रहा है। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि अभी धूप नहीं निकली है, मौसम थोड़ा ऐसा ही है, बारिश जैसा हल्के सुबह सुबह बूंदाबांदी हो रही थी तो काफ़ी अच्छा है। लेकिन अगर बारिश हो जाती है तब तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि कच्चा रास्ता है, किचपिच बहुत हो जाएगी। तो देखिए मम्मी पीछे की तरफ आ रही हैं और हम लोग काफ़ी आधे रास्ते पे आ चुके हैं। अभी आधा रास्ता हमें और यहाँ पर पार करना है, फिर पहुँचेंगे हम गंगा घाट के रास्ते पे। और गंगा की तरफ तो आपको पता ही है कि जब भी हम जाते हैं तो इसी तरह का रास्ता होता है। तो बारिश नहीं है, अगर बारिश हो गई तो यहाँ पर सब गीला हो जाएगा। आ गए हैं हम यहाँ पर और मैं मम्मी से कह रही हूँ देखो इधर की तरफ देखो, हम वीडियो बना रहे हैं। और यहाँ पर नाव भी चल रही है, तो अगर लगेगा तो फिर मैं यहाँ पर नाव पे बैठूंगी। फ़िलहाल तो हम यहाँ पर रखते हैं सामान और फिर देखते हैं कहाँ नहाना है। और ये आंटी जो है जो हमारे साथ ही आई थी, तो तीनों लोग एक साथ हो गए हैं। और अब देखिए पूरा लुक मैं आपको पास से दिखाती हूँ नाव वगैरह का। यहाँ से यहाँ तक मतलब पानी ज़्यादा नहीं है गंगा में, और लोगों की इतनी भीड़ है, इतनी मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतनी भीड़ होगी। तो अभी देखिए यहाँ पर सभी लोग अपने अपने वो कर रहे हैं तैयारी नहाने की। कुछ लोग नहा चुके हैं, कुछ प्रसाद चढ़ा रहे हैं, कुछ यहाँ पर अपने पैसे आते हैं विसर्जन करने। तो मम्मी ने यहाँ पर सबसे पहले मम्मी नहा के आएंगी, मैं बाद में नहाऊंगी। तो ये देखिए अपने अपने जो कपड़े हैं वो यहाँ पर रख ले रहे हैं। तो मैं मम्मी से बोल रही हूँ पहले तुम नहा के आ जाओ, मैं बाद में नहाऊंगी। और ये देखिए आंटी और मम्मी जा चुकी हैं नहाने के लिए। तो पानी ज़्यादा नहीं है, सिर्फ कमर तक ही पानी है तो बहुत है, वरना कमर तक पानी नहीं है। लेकिन हाँ घुटनों से थोड़ा ऊपर तक पानी है। तो अब देखिए ये पूरा हमारा पुल है और नाव को ऐसे सजा रखा है। एक साइड से हमारे इधर की साइड है और एक साइड से आप देख सकते हैं यहाँ पर पुल है। और छोटे-छोटे बच्चे भी हैं और यहाँ पर सभी लोग जो भी उनके क्रिया होती हैं या नहाना होता है, कुछ भी होता है, सब लोग यहीं पे आते हैं। और नाव में भी सारे लोग घूम रहे हैं। मैंने पहली बार यहाँ, ये चौबारी का हमारा घाट है, गंगा घाट, तो चौबारी में पहली बार मैंने नाव देखी है यहाँ पर। इससे पहले मैंने नाव यहाँ पर नहीं देखी थी। और देखिए मम्मी यहाँ पर नहा रही हैं, डुबकी लगा रही हैं, जो कि दूर है। तो अभी मम्मी नहा के आ जाएंगी, मम्मी यहाँ पर कपड़े वपड़े चेंज करेंगी, क्योंकि बैग में हमारे फ़ोन भी रखे हैं, पैसे भी हैं, सभी कुछ है। तो इसलिए एक जा एक कोई उनके पास होना ज़रूरी है। तो मम्मी नहा के आएंगी, फिर हम यहाँ पर प्रसाद चढ़ाएंगे, जो सीता वगैरह लेके आए हैं वो हम करेंगे। और यहाँ पर लोग जो है ना, बच्चों बच्चे हैं या कुछ भी हैं, गंगा जी में पैसे चढ़ाते हैं तो उसमें लोहा को बांध के वो कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए सभी लोग डुबकी लगा रहे हैं, तो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है और बहुत खुशी हो रही है मुझे। यहाँ मम्मी आ चुकी हैं नहा के, फिर मैं जाऊँगी नहाने। अभी देखिए मैं यहाँ पर नहा ली हूँ, बाल वाला कंघी नहीं की है क्योंकि हमारा सब कुछ सही है, क्लिप वगैरह लगी हुई है। यहाँ चढ़ाते हैं हम प्रसाद, उससे पहले यहाँ पर धूपबत्ती लगा ले रहे हैं। धूपबत्ती लगाने के बाद में प्रसाद चढ़ाएंगे, जो नारियल वाले लेके आए थे वो चढ़ाएंगे, चुनरी वगैरह लगा के। तो यहाँ हमने प्रसाद वगैरह चढ़ा लिया है। और अब आने के बाद में अब चलते हैं हम आगे की तरफ, क्योंकि प्रसाद चढ़ चुका है। जो हम सीधा वगैरह लेके आए थे वो हम यहाँ पर दान करेंगे। और देख सकते हैं आप बहुत सारी भीड़ यहाँ पर लगी हुई है, अच्छी खासी भीड़ है, इतनी उम्मीद नहीं थी।
तो अभी देखिए यहाँ पर ये बैठे हुए हैं पंडित जी, तो हम सोच रहे हैं कि चलो आगे कोई दिख जाएगा तो वहाँ दे देंगे, तो फिर आगे हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा है कि आगे कोई बैठा होगा या नहीं, फिर वापस चले जाए तो इससे अच्छा फिर हम यहाँ पर वापस आए हैं और यहाँ पर इनको सीधा दे दे रहे हैं। यहाँ पर संकल्प वंकल्प करेंगे, टीका वगैरह लगाएंगे, उसके बाद चलेंगे हम अपने घर की तरफ। वीडियो आपको आज का कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और यहाँ पर अगर आप आ चुके हैं चौबारी घाट पे तो भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मम्मी का सीधा मम्मी के हाथ पे और मेरा सीधा मेरे हाथ पे रख के संकल्प कराया है। उसके बाद में हमने यहाँ पर टीका लगाया है और अब हम चल दिए हैं आगे की तरफ। तो मौसम काफ़ी प्यारा हो रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन यहाँ चलते चलते मुझे लगी है प्यास, तो हम यहाँ पर पानी पियेंगे जो कि हम साथ में लेके आए थे और इसीलिए पानी लेके आना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर देखिए लगे हैं बच्चों के खेल खिलौने, खेलने का सामान और काफ़ी अच्छी हमारी यात्रा रही। रक्षाबंधन भी काफ़ी अच्छा रहा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.